आई अब हम समाजने की कोशिश करते हैं कि do y loop कैसे काम करता है ठीक है इसके लिए मैं यहाँ पर एक program बनाने की कोशिश करता हूँ और उससे फिर आपको समझाऊँगा कि do y loop की working कैसे होती है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक variable declare करता हूँ int a is equal to 10 ठीक है और यहाँ पर एक character variable भी declare करता हूँ character ch ठीक है इस पर प्रोग्रम में क्या करूँगा कि मैं जो a की value है उसको increment कराऊँगा और उसके बाद user से पूछूँगा कि क्या आप इस program को further continue करना चाते हैं क्या नहीं करना चाते हैं अगर उसने y press किया ठीक है तन again वो continue होगा program और a की value increment हो जाएगी और अगर उसने n press किया तन वहाँ पर continuation नहीं होगी तो यही program हमने y loop से achieve करना है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखता हूँ do ठीक है यह कुछ इस तरह से syntax होता है उसका do लिखा और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखता हूँ do you want to continue do you want to continue ठीक है और इसके बाद उससे लिखता हूँ कि press y y को press करिए अगर आपको continue करना है ठीक है और यह जो आपका जो result है y का वो किस में store कराता हूँ यह ch variable में ठीक है तो यहाँ पर लिखता हूँ percentile c c because character है right इस बार d नहीं होगा और यहाँ पर मैंने किस में store करा है ch variable में store करा लिए जो choice variable हमने लिया हुआ था इसके बाद यहाँ पर हमारा closing brace होगा और यहाँ पर अब मैं while condition के साथ check करता हूँ कि while अगर ch की value जो है is equal to is equal to यहाँ तो capital Y हो ठीक है और अगर ch की value small y हो because caps lock on भी हो सकता है और caps lock off भी हो सकता है right तो यहाँ पर small y हो गए इन दोनों ही condition में हमारा यह हमारी condition हो जाएगी इन दोनों ही condition में हमारा loop continue करेगा तो आइए इसकी working समझते हैं देखे सबसे पहली बार जब loop चलेगा आप देखो condition checking हमारी end में है condition हमारी end में checking हो रही है right तो एक चीज तो शोर है कि minimum minimum आपका एक बार तो loop चलेगा ही चलेगा जैसे कि do y loop में चलता है because do है that means सबसे पहली बार a की value जो थी वो increment कर देगा यहाँ पर print of a that means 11 तो print होगा ही होगा ठीक है इसके बाद मैं लिख रहा हूँ do you want to continue press y और ch variable जो हमने declare किया था let's say उसके अंदर और उसने y value assign कर दी तो condition आपकी यहाँ पर true हो जाएगी अगर condition true हो गई दिन वापस हम यहाँ पर आ जाएगे और उसके बाद a is equal to a plus 1 a की value increment हो जाएगी then again 12 will be printed ठीक है और उसके बाद again पूछेगा do you want to continue और अगर उस बार उसने end अबा दिया तो end अबा दिया तो यहाँ पर ch के अंदर end आ जाएगा और यहाँ पर यह condition आपकी क्या हो जाएगी false हो जाएगी जब false हो जाएगी that means यह वापस नहीं जाएगा and instead इसके बाद जो भी current statements होंगे इसके बाद वहाँ पे वो land up कर जाएगा तो इस तरह से do by loop चलता है ठीक है पहली बार तो चलेगा ही चलेगा और अगर condition true होई then वो आपस आपका उपर की तरफ जाएगा और अगर condition false होगई तो नहीं next statements हैं उनको execute करेगा तो यही do by loop की functionality है और सबसे important बात या है यह menu driven programs में आपका काम आता है और जैसे for example आपको वहाँ message देना है do you want to continue तब उस तरह इसके programs में आपको यह चीज implement करनी होती है तो यह do by loop का program था